नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज की इस वीडियो में हम हमारे देश में हाई कोर्ट से जुड़े हुए जो भी महत्वपूर्ण अनुच्छेद हैं, इसके अलावा 2021 में जनवरी से लेकर के दिसंबर के बीच में जो भी हमारे हाई कोर्ट में नए Chief Justice अपॉइंट हुए हैं उनके बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो पीडीएफ फाइल होगी वह आपको टेलीग्राम चैनल KV GuruJi या KV GuruJi dot in के ऊपर मिल जाएगी, तो वहां से आप इसके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो की हम लोग शुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि रिपब्लिक डे का इस समय आपके Unacademy के ऊपर ऑफर चल रहा है। अगर आप लोग इस ऑफर को अवेल करना चाहते हैं तो मेरे व्हाट्सएप नंबर पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इस संडे को एक बार फिर से SSC कैटेगरी में कॉम्बैट होने वाला है और इस कॉम्बैट में आप लोग सैमसंग का मोबाइल, जेबीएल का हेडफोन या फिर अमेजन के वाउचर जीत सकते हैं। तो 30 जनवरी यानी कि संडे को इस कॉम्बैट का आयोजन किया जाएगा, जिसमें आपको 60 मिनट में 60 प्रश्न करने होंगे। खास बात यह है कि यह जो टेस्ट है वह बिल्कुल फ्री है। बस आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए या पिन कमेंट में दिए गए लिंक के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद में इस कॉम्बैट में आपको इनरोल कर लेना है। अगर आपकी यहाँ पर टॉप रैंक आती है तो Unacademy की तरफ से आप ये सारे प्राइज जीत सकते हैं। तो बिल्कुल भूलिएगा मत, यूज करिएगा कोड KV10 और आप लोग इस कॉम्बैट में इनरोल कर सकते हैं। Unacademy के ऊपर मेरी क्लास भी होती है, अगर आप इसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको मेरी प्रोफाइल की लिंक मिलेगी, उस पर क्लिक करके आप मुझे Unacademy के ऊपर फॉलो कर सकते हैं। बाकी ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, तो अगर आपको कोई भी डाउट होता है, आपके कोई भी सवाल होते हैं तो इस नंबर पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Unacademy के किसी भी कैटेगरी में अगर आपको कोई सब्सक्रिप्शन लेना है और उसके ऊपर आप मैक्सिमम Discount चाहते हैं तो भी आप लोग मुझसे इस नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो की अब हम शुरुआत करते हैं। देखिए, अगर हम लोग अपने देश में हाई कोर्ट की बात करें तो सबसे पहले हमारे देश में कलकत्ता में हाई कोर्ट की स्थापना की गई थी। ये प्रश्न बहुत पूछा जाता है, तो ज़रूर ध्यान रखिएगा कि सबसे पहले हमारे देश में हाई कोर्ट कलकत्ता में बना था, उसके बाद में बम्बई और मद्रास में हाई कोर्ट की स्थापना की गई थी। हमारे देश का जो चौथा हाई कोर्ट है वह आपके इलाहाबाद में बना था। कहाँ पर? इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज में स्थापित किया गया था। वर्तमान में हमारे देश में जो हाई कोर्ट हैं इनकी संख्या कुल 25 है और सबसे नवीनतम हाई कोर्ट जो है वह आपको आंध्र प्रदेश के अमरावती में देखने को मिलेगा। तो चलिए, जो हमारा 25वें नंबर का हाई कोर्ट अमरावती में बना है उसका उद्घाटन कौन से साल हुआ था ये आप लोग मुझे नीचे कमेंट में बताइएगा।
अगर हम लोग हाई कोर्ट से जुड़े हुए संवैधानिक प्रोविजन की बात करें तो हमारे संविधान का जो भाग छः है उसमें अनुच्छेद 214 से लेकर के 231 के बीच में हाई कोर्ट का गठन कैसे होता है, उसकी स्वतंत्रता क्या है, उसके न्यायिक क्षेत्र कौन से हैं, शक्तियाँ क्या है और हाई कोर्ट की प्रक्रिया क्या होती है, इन सभी के बारे में प्रावधान दिया गया है। तो आपको सारे अनुच्छेद पढ़ने की जरूरत नहीं है, कुछ महत्वपूर्ण अनुच्छेद जो कि हाई कोर्ट से जुड़े हुए हैं, आइए उनके बारे में हम लोग जान लेते हैं। सबसे पहले बात करेंगे अनुच्छेद 214 की। तो देखिए, बहुत ही सिंपल सा आर्टिकल है। इसमें आपको ये बताया गया है कि हमारे भारत के जो भी राज्य होंगे उन राज्यों के लिए एक हाई कोर्ट होगा और ये प्रावधान संविधान के अनुच्छेद 214 में दिया गया है। आर्टिकल 216 की बात करें तो इसमें हमारे हाई कोर्ट के गठन की बात की गई है, यानी कि जो हमारे राज्यों में हाई कोर्ट होंगे वहाँ पर न्यायाधीशों की संख्या कितनी होगी, ये सारी चीज़ें राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित की जाएंगी। आर्टिकल 217 की बात करें तो जो हमारे हाई कोर्ट के न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति के बारे में जो प्रावधान है वह आपको अनुच्छेद 217 में देखने को मिलेगा। ध्यान रखिएगा, हाई कोर्ट के जो भी हमारे न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति महोदय के द्वारा की जाती है। आर्टिकल 219 की बात करें तो इसमें जो हमारे हाई कोर्ट के न्यायाधीश नियुक्त किए जाते हैं उनके शपथ का प्रावधान किया गया है। तो ध्यान रखिएगा इन आर्टिकल के बारे में। आगे अगर हम लोग बात करें तो जब कभी हमारे देश में जो हाई कोर्ट होते हैं उसके Chief Justice का पद खाली होता है तो उस समय जो कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है उसके बारे में प्रावधान आर्टिकल 223 में देखने को मिलेगा। इसी प्रकार से आर्टिकल 226 बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यानी कि अगर आपके मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो आप लोग डायरेक्टली हाई कोर्ट में जा सकते हैं और इसके लिए हाई कोर्ट रिट जारी कर सकता है। तो ध्यान रखिएगा, रिट जारी करने की जो शक्ति है हाई कोर्ट के पास में वह आपको अनुच्छेद 226 में देखने को मिलेगा। आर्टिकल 231 भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपने देखा होगा कि कई बार एक जो हमारा हाई कोर्ट होता है वह दो तीन राज्यों से जुड़ा होता है, यानी कि दो या तीन राज्यों के लिए एक ही हाई कोर्ट होता है। तो ऐसा जो प्रावधान है वो हमारे संविधान के अनुच्छेद 231 में दिया गया है। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें थीं जिनके बारे में हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया। अब आइए एक एक करके हमारे जो हाई कोर्ट हैं और वर्तमान में जो वहाँ पर Chief Justice हैं उनके बारे में डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे मध्य प्रदेश की। तो मध्य प्रदेश का जो हाई कोर्ट है वह आपको जबलपुर में मिलेगा। ध्यान रखिएगा, इसकी कैपिटल भोपाल में इसका हाई कोर्ट नहीं है, जबलपुर में इसका हाई कोर्ट है। और जो यहाँ के वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है आर बी मालीमथ। क्या नाम है? आर बी मालीमथ इनका नाम है।
आगे बात करेंगे मेघालय के high court की। तो ध्यान रखिएगा, मेघालय का जो high court है वह राजधानी में ही है, यानी कि शिलोंग में आपको देखने को मिलेगा। और वर्तमान में जो यहाँ पर Chief Justice हैं उनका नाम है संजीव बनर्जी। क्या नाम है? संजीव बनर्जी इनका नाम है, जो कि शिलोंग High Court के इस समय Chief Justice हैं। फिर हम लोग बात करेंगे झारखंड की। तो झारखंड का जो High Court है वह भी आपको कैपिटल में ही मिलेगा, यानी कि राजधानी रांची में है। और यहाँ के जो वर्तमान में हमारे Chief Justice हैं उनका नाम है डॉक्टर रवि रंजन। तो देख सकते हैं डॉक्टर रवि रंजन जो हमारा रांची में High Court है उसके इस समय Chief Justice हैं। आगे फिर बात करेंगे बिहार की। तो बिहार का जो High Court है वह आपको राजधानी पटना में ही देखने को मिलेगा। और वर्तमान में जो यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है संजय करोल। तो ये देख सकते हैं संजय करोल साहब हैं, जो कि हमारे पटना High Court के Chief Justice हैं। फिर बात करेंगे तमिलनाडु की। तो तमिलनाडु का जो High Court है वह आपको मद्रास में देखने को मिलेगा, ये जरूर ध्यान रखिएगा आप लोग। और यहाँ के जो Chief Justice हैं उनका नाम है मुनीश्वर नाथ भंडारी। क्या नाम है? मुनीश्वर नाथ भंडारी। ये इस समय तमिलनाडु High Court के Chief Justice हैं। आगे फिर हम लोग बात करेंगे त्रिपुरा राज्य की। तो त्रिपुरा का जो High Court है ये आपको अगरतला में देखने को मिलेगा, यानी कि कैपिटल में ही इसका High Court है। और वर्तमान में जो यहाँ के Chief Justice हैं उनका नाम है इंद्रजीत मोहंती। तो ये आप देख सकते हैं इंद्रजीत मोहंती को, जो कि त्रिपुरा High Court के इस समय Chief Justice हैं। आगे फिर हम लोग बात करेंगे केरल की। तो केरल का जो High Court है वो आपको कोच्चि में देखने को मिलेगा। जरूर ध्यान रखिएगा कि केरल का High Court राजधानी तिरुवनंतपुरम में नहीं है, यह आपको कोच्चि में देखने को मिलेगा। और यहाँ के Chief Justice हैं एस मणि कुमार। कौन है? एस मणि कुमार केरल के इस समय Chief Justice हैं। फिर बात करेंगे राजस्थान की। तो राजस्थान का जो High Court है यह भी आपको कैपिटल में देखने को नहीं मिलेगा, यह आपके है जोधपुर में। कहाँ पर? राजस्थान का जो High Court है वो आपको जोधपुर में देखने को मिलेगा। राजस्थान कहाँ गया जी? हाँ, जोधपुर में देखने को मिलेगा। और अगर हम लोग मुख्य न्यायाधीश की बात करें तो ये हैं अकील अहमद कुरैशी, या आप लोग ए ए कुरैशी भी कह सकते हैं, जो कि राजस्थान High Court के इस समय Chief Justice हैं। आगे फिर हम लोग बात करेंगे सिक्किम राज्य की। तो सिक्किम राज्य का जो High Court है वह आपको गंगटोक यानी कि राजधानी में ही देखने को मिलेगा। अगर हम इनके मुख्य न्यायाधीश की बात करते हैं तो यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं विश्वनाथ सोमादर। क्या नाम है? विश्वनाथ सोमांदर। ये हमारे सिक्किम High Court के इस समय Chief Justice हैं। आगे हम बात करेंगे हिमाचल प्रदेश की। तो हिमाचल प्रदेश का जो High Court है ये आपको शिमला में देखने को मिलेगा। वर्तमान में जो यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है मोहम्मद रफ़ीक। तो जरूर ध्यान रखिएगा, मोहम्मद रफ़ीक इस समय हिमाचल प्रदेश High Court के Chief Justice हैं।
आगे हम बात करेंगे असम की। तो असम राज्य की बात करते हैं तो यहाँ का जो हाई कोर्ट है वो आपको गुवाहाटी में देखने को मिलेगा और वर्तमान में यहाँ के Chief Justice हैं, नाम है इनका सुधांशु धूलिया। ध्यान रखिएगा, असम का हाई कोर्ट दिसपुर में नहीं है, ये गुवाहाटी में है और सुधांशु धूलिया यहाँ के Chief Justice हैं। फिर बात करेंगे पंजाब और हरियाणा की। तो पंजाब और हरियाणा का एक कॉमन हाई कोर्ट है जो कि आपको कैपिटल चंडीगढ़ में देखने को मिलेगा और वर्तमान में यहाँ के जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है रविशंकर झा। तो जरूर ध्यान रखिएगा, पंजाब और हरियाणा का हाई कोर्ट चंडीगढ़ में है और Chief Justice है रविशंकर झा। फिर हम लोग बात करेंगे आंध्र प्रदेश की। तो आंध्र प्रदेश का जो हाई कोर्ट है ये आपको अमरावती में देखने को मिलेगा और वर्तमान में यहाँ के जो मुख्य न्यायाधीश हैं इनका नाम है प्रशांत कुमार मिश्रा। तो जरूर ध्यान रखिएगा, प्रशांत कुमार मिश्रा इस समय अमरावती हाई कोर्ट के Chief Justice हैं। आगे बात करेंगे गुजरात की। तो गुजरात का जो हाई कोर्ट है ये आपको अहमदाबाद में मिलेगा। ध्यान रखिएगा, ये गांधीनगर में नहीं है, अहमदाबाद में हाई कोर्ट है गुजरात का। और पिछले साल यहाँ पर नए Chief Justice बने हैं, उनका नाम है अरविंद कुमार। तो ये नाम भी जरूर ध्यान रखिएगा, अरविंद कुमार इस समय गुजरात हाई कोर्ट के Chief Justice हैं। फिर हम लोग बात करेंगे तेलंगाना की। तो तेलंगाना का जो हाई कोर्ट है ये आपको हैदराबाद में देखने को मिलेगा और वर्तमान में जो यहाँ के Chief Justice हैं उनका नाम है सतीश चंद्र शर्मा। ध्यान रखिएगा, पिछले साल हिमा कोहली आपके तेलंगाना हाई कोर्ट की पहली महिला Chief Justice बनी थी, जो कि बहुत सारे परीक्षाओं में पूछा भी गया था। तो बस वो केवल कुछ समय के लिए बनी थी। ध्यान रखिएगा, वर्तमान में हैदराबाद हाई कोर्ट के जो Chief Justice हैं उनका नाम है सतीश चंद्र शर्मा। फिर हम लोग बात करते हैं दिल्ली की। तो दिल्ली का जो हाई कोर्ट है वो आपको नई दिल्ली में ही देखने को मिलेगा और वर्तमान में धीरू भाई नारायण भाई पटेल, क्या नाम है? धीरू भाई नारायण भाई पटेल, ये हमारे दिल्ली हाई कोर्ट के Chief Justice हैं। आगे बात करेंगे पश्चिम बंगाल की। तो पश्चिम बंगाल का जो हाई कोर्ट है ये आपको कलकत्ता में देखने को मिलेगा और वर्तमान में यहाँ पे जो हमारे मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है प्रकाश श्रीवास्तव। क्या नाम है? प्रकाश श्रीवास्तव। ये हमारे पश्चिम बंगाल हाई कोर्ट के इस समय Chief Justice हैं। आगे बात करेंगे महाराष्ट्र की। तो महाराष्ट्र का जो उच्च न्यायालय है ये आपको मुंबई में देखने को मिलेगा। ध्यान रखिएगा, वर्तमान में यहाँ के जो Chief Justice हैं उनका नाम है दीपांकर दत्ता। तो महाराष्ट्र का हाई कोर्ट मुंबई में है यानी कि बॉम्बे, और यहाँ के जो Chief Justice हैं उनका नाम है दीपांकर दत्ता। फिर हम लोग बात करेंगे छत्तीसगढ़ की। तो छत्तीसगढ़ का जो हाई कोर्ट है ये आपको बिलासपुर में देखने को मिलेगा। ध्यान रखिएगा कि रायपुर में छत्तीसगढ़ का हाई कोर्ट बिल्कुल नहीं है और वर्तमान में जो यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है अरूप कुमार गोस्वामी। क्या नाम है? अरूप कुमार गोस्वामी। ये हमारे छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के इस समय Chief Justice हैं।
फिर हम बात करेंगे कर्नाटक की। तो कर्नाटक का जो हाई कोर्ट है ये आपको बेंगलुरु में देखने को मिलेगा। वर्तमान में यहाँ के जो Chief Justice हैं उनका नाम है ऋतुराज अवस्थी। तो जरूर ध्यान रखिएगा, इनकी अपॉइंटमेंट भी 2021 में ही हुई है। ऋतुराज अवस्थी इनका नाम है और ये बेंगलुरु हाई कोर्ट के इस समय Chief Justice हैं। फिर बात करेंगे उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश का जो हाई कोर्ट है ये आपको प्रयागराज यानी कि इलाहाबाद में देखने को मिलेगा। Chief Justice की बात करें तो उनका नाम है राजेश बिंदल। कौन है? राजेश बिंदल यूपी के इस समय Chief Justice हैं। तो ध्यान रखिएगा कि उत्तर प्रदेश का जो हाई कोर्ट है ये आपको प्रयागराज में देखने को मिलेगा और राजेश बिंदल इस समय इसके Chief Justice हैं। आगे फिर हम लोग बात करेंगे उत्तराखंड की। तो उत्तराखंड का जो हाई कोर्ट है ये आपको नैनीताल में देखने को मिलेगा। जरूर ध्यान रखिएगा, देहरादून में ये नहीं है। और यहाँ का जो हाई कोर्ट है इसके Chief Justice हैं संजय कुमार मिश्रा। तो ये बिल्कुल आपके एक्टिंग Chief Justice के रूप में नियुक्त किए गए हैं दिसंबर 2021 में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं संजय कुमार मिश्रा इनका नाम है और ये नैनीताल हाई कोर्ट के इस समय एक्टिंग Chief Justice हैं। उत्तराखंड के बाद जम्मू कश्मीर और लद्दाख के हाई कोर्ट की बात करेंगे जो कि आपको श्रीनगर में देखने को मिलेगा। और वर्तमान में जो यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है पंकज मित्तल। तो जरूर ध्यान रखिएगा, हाई कोर्ट आपको श्रीनगर में मिलेगा। जम्मू कश्मीर और लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश का यहाँ के Chief Justice हैं पंकज मित्तल। फिर बात करेंगे मणिपुर की। तो मणिपुर का जो हाई कोर्ट है ये आपको इम्फाल में देखने को मिलेगा और यहाँ के जो Chief Justice हैं इनका नाम है पीबी संजय कुमार। क्या नाम है? पीबी संजय कुमार इनका नाम है। तो ध्यान रखिएगा, मणिपुर का हाई कोर्ट इम्फाल में है और पीबी संजय कुमार इस समय यहाँ के Chief Justice हैं। इसके बाद बात करेंगे उड़ीसा की। तो उड़ीसा का जो हाई कोर्ट है ये आपको कटक में मिलेगा। ये भी राजधानी भुवनेश्वर में नहीं है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। और वर्तमान में जो यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम है डॉक्टर एस मुरलीधर। क्या नाम है? डॉक्टर एस मुरलीधर। ये इस समय उड़ीसा हाई कोर्ट के Chief Justice हैं। उसके बाद में हम लोग अब जो हमारे हाई कोर्ट से जुड़े हुए कुछ अन्य महत्वपूर्ण प्रावधान हैं उनके बारे में यहाँ पर जानेंगे। ध्यान रखिएगा कि हमारे हाई कोर्ट में जो जजों की संख्या होती है ये राष्ट्रपति महोदय के द्वारा निर्धारित की जाती है। यानी कि ऐसा नहीं है कि जो हमारे विभिन्न राज्यों के हाई कोर्ट हैं सभी हाई कोर्ट में आपको एक समान संख्या में जजों की संख्या देखने को मिलेगी। तो किसी हाई कोर्ट में जजों की संख्या कितनी होगी यह देश के राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित किया जाता है और इसके बारे में संविधान में कोई प्रावधान नहीं है। जैसे अगर हम लोग सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं तो लास्ट टाइम जो हमारे सुप्रीम कोर्ट के जजों की संख्या के लिए अमेंडमेंट हुआ था वह आपका 2019 में हुआ था और उसके जरिए ये प्रावधान कर दिया गया है कि सुप्रीम कोर्ट में हमारे 33 प्लस वन जज होंगे, यानी कि एक हमारे सुप्रीम कोर्ट में Chief Justice होगा, बाकी अन्य 33 जज होंगे सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन हाई कोर्ट में ये राज्यों के अनुसार संख्या बदलती रहती है, ये कोई फिक्स नहीं है।
इसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं तो हाई कोर्ट के जो न्यायाधीश होते हैं इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं। अगर हम लोग बात करते हैं मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति के बारे में तो भारत का जो मुख्य न्यायाधीश होता है उसके साथ में दो वरिष्ठतम न्यायाधीश होते हैं और संबंधित राज्य का जो राज्यपाल होता है उससे परामर्श करने के बाद में राज्यों के जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति महोदय के द्वारा की जाती है। इसी प्रकार से मान लेते हैं कोई हाई कोर्ट है और इस हाई कोर्ट में किसी जज का अपॉइंटमेंट करना है तो इसके लिए उस राज्य के जो मुख्य न्यायाधीश होंगे उनसे परामर्श किया जाता है और उसके बाद में राष्ट्रपति महोदय इनकी नियुक्ति करते हैं। न्यायाधीशों की अगर हम लोग योग्यताओं की बात करें तो भारत का नागरिक होना चाहिए, ये आपको ध्यान रखना है। न्यायिक कार्य में उसे 10 सालों का अनुभव होना चाहिए। जैसे कि अगर हम लोग हाई कोर्ट की बात करें या अन्य न्यायालयों की बात करें तो 10 वर्ष तक वह अधिवक्ता रहा हो, ये इसके लिए प्रावधान है। और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि यहाँ पर कोई न्यूनतम आयु सीमा निर्धारित नहीं है, यानी कि अगर आप लोग ये योग्यता किसी भी एज में प्राप्त कर लेते हैं तो आप हाई कोर्ट के यहाँ पर जज बन सकते हैं। अगर हम बात करें तो जो हमारे हाई कोर्ट के जज होते हैं उनका जो शपथ होता है वह राज्यपाल के सामने होता है, या फिर अगर राज्यपाल मौजूद नहीं है तो जो कोई अन्य व्यक्ति राज्यपाल महोदय के द्वारा नियुक्त किया जाता है उनके समक्ष हमारे हाई कोर्ट के जज शपथ लेते हैं। कार्यकाल की बात करें तो हाई कोर्ट आपके सुप्रीम कोर्ट से छोटा होता है, तो इनके जजों का कार्यकाल बासठ वर्ष है और सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं उनका कार्यकाल होता है पैंसठ वर्ष। अगर हम लोग बात करें कि ये सेवामुक्त कैसे होते हैं तो या तो ये राष्ट्रपति को त्यागपत्र दे करके अपने पद को छोड़ सकते हैं, या फिर संसद के जरिए कोई प्रस्ताव पारित होता है और उसके बाद में इनको इनके पद से हटाया जा सकता है। वेतन और भत्तों की बात करते हैं तो ये हमारी संसद के द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। ये पॉइंट भी आपको यहाँ से ध्यान रखना है। बाकी जो चीज़ें मैंने आपको ऊपर बताई हैं वह सारी चीज़ें यहाँ पर मैंने मेंशन कर रखी है, तो अगर आप लोग चाहें तो यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने बता दिया है ये पांच हाई कोर्ट हैं, कहाँ पर उनका हाई कोर्ट है, इस समय मुख्य न्यायाधीश कौन है और उसके न्याय क्षेत्र कौन से हैं। जैसे दो चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा, जैसे अगर हम लोग महाराष्ट्र की बात करते हैं तो इसका हाई कोर्ट है मुंबई में, लेकिन ये जो मुंबई का हाई कोर्ट है ये हमारे गोवा का भी हाई कोर्ट है, दादरा और दमन दीव का भी हाई कोर्ट है। उसी प्रकार से पश्चिम बंगाल की बात करें तो इसका हाई कोर्ट है कोलकाता में, तो ये आपके पश्चिम बंगाल के साथ साथ अंडमान और निकोबार का भी हाई कोर्ट है।
उसी प्रकार से अगर हम लोग असम के गुवाहाटी की बात करते हैं तो देख सकते हैं ये अरुणाचल प्रदेश का, असम का, मिजोरम का और नागालैंड, इन चार राज्यों का जो हाई कोर्ट है वो आपको गुवाहाटी में देखने को मिलेगा। तो अगर हम लोग इस प्रकार से बात करें तो जो हमारा गुवाहाटी का हाई कोर्ट है इसका न्यायिक क्षेत्र सबसे बड़ा है, यानी कि टोटल चार राज्यों का हाई कोर्ट आपको गुवाहाटी में देखने को मिलेगा। उसी प्रकार से कोच्चि हाई कोर्ट की बात करते हैं तो इसमें आपको केरल और लक्षद्वीप देखने को मिलेगा। और तमिलनाडु के हाई कोर्ट की बात करते हैं तो इसमें आपको पुडुचेरी और तमिलनाडु देखने को मिलेगा। तो बस ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। वीडियो यहाँ पर समाप्त होता है। वीडियो कैसा लगा इसके बारे में आप लोग नीचे कमेंट में बता सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।